दोस्तों जब भी हम कोई फाइल या फिर फोटो वीडियो वगैरह ट्रांसफर करना चाहते हैं अपने फ़ोन से कोई दूसरे android डिवाइस को, तो दोस्तों हमारे दिमाग में हमेशा आता है Xender, Shareit या फिर ऐसे कोई थर्ड पार्टी ऐप्स के बारे में। लेकिन दोस्तों android में ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड एक ऐसा शेयरिंग सर्विस है जिसके मदद से हम बड़े ही आसानी से एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस के ऊपर file transfer कर सकते हैं, जिसके बारे में दोस्तों किसी को शायद पता नहीं होगा या फिर कुछ लोगों को पता है। तो दोस्तों इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे हम, तो एंड तक इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिए इसके बारे में पूरे डिटेल इंफॉर्मेशन पाने के लिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों जल्दी से कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कीजिए, ऑल कीजिए मेरे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। So hello friends, my name is Samyak, you watching TechFin, let's get started. दोस्तों नॉर्मली हम जब एक नया स्मार्टफोन खरीदते हैं तो दोस्तों हमें कंफ्यूजन होता है कि जो हमारा ओल्ड स्मार्टफोन में जो डेटा है, फाइल, फोटो, वीडियोस वगैरह, इसे हम नया स्मार्टफोन में कैसे लाए। तो दोस्तों इसके लिए हम जाते हैं थर्ड पार्टी ऐप्स के ऊपर, Xender, Shareit या फिर और कुछ थर्ड पार्टी ऐप। लेकिन दोस्तों android में ऑलरेडी एक प्री इंस्टॉल्ड सर्विस दिया गया है जिसके मदद से हम सेंड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं फाइल्स दो फोन के अंदर, और दोस्तों जिसका नाम है nearby share. तो दोस्तों इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले दोनों ही स्मार्टफोन में वो nearby share को एनेबल करना पड़ेगा। उसके लिए हमें सबसे पहले जाना पड़ेगा हमारे मोबाइल के सेटिंग के अंदर, और दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल करते जाइएगा तो नीचे आपको गूगल का ऑप्शन मिलेगा। तो गूगल के ऊपर टैप करेगा तो दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन आएगा, उसमें से एक ऑप्शन होगा डिवाइस एंड शेयरिंग, या फिर कुछ कुछ स्मार्टफोन में होगा डिवाइस कनेक्शंस, ऐसा कुछ हो सकता है दोस्तों, फोन टू फोन वेरी करता है। तो दोस्तों हमें उसके अंदर जाना है और जाने के बाद हमें देखने को मिलेगा nearby share. तो दोस्तों nearby share के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद दोस्तों इसे ऑन कर लेना है। दोनों ही फोन में करना है दोस्तों, दोनों ही फोन में ये nearby share को ऑन कर लेना है। तो दोस्तों उसके बाद शेयरिंग कैसे करेंगे, देखिए जिस डिवाइस से हमें डेटा ट्रांसफर करना है उस डिवाइस के अंदर जाना है, फाइल मैनेजर को जाना है और दोस्तों वो सब सिलेक्ट करना है जो हम भेजना चाहते हैं। तो दोस्तों सिलेक्ट करने के बाद सेंड या फिर शेयर जो भी होगा दोस्तों उसे अगर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आ जाएगा nearby share. वहां पे क्लिक करेंगे तो वो सर्च करना चालू कर देगा कि नियर बाय कौन सा डिवाइस है। लेकिन दोस्तों इसके लिए कुछ क्राइटेरिया है, आपका फोन का जो ब्लूटूथ है और दोस्तों जीपीएस और वाईफाई, ये तीनों के तीनों ऑन होना चाहिए दोनों ही डिवाइस में दोस्तों, ब्लूटूथ, जीपीएस एंड वाईफाई। तो दोस्तों उसके बाद ये डिवाइस सर्च करना शुरू कर देगा। कभी कभी क्या होता है कि डायरेक्ट डिवाइस विजिबल नहीं होता है तो दूसरे डिवाइस के नोटिफिकेशन में कभी कभी आता है कि do you ना make your device visible और नॉट, ऐसे कुछ आता है दोस्तों, उसे आपको ऑन कर लेना है अगर आता है। अगर ऑटोमेटिक आ जाता है तो ठीक है, अगर नहीं आता है तो दोस्तों उसे हमको ऑन कर लेना है। उसके बाद वो डिवाइस पहले वाले डिवाइस में आ जाएगा। तो दोस्तों वहां पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे एक्सेप्ट करने के लिए नोटिफिकेशन जाएगा, तो दोस्तों उसे हम एक्सेप्ट कर लेना है। बस शेयरिंग हमारा शुरू हो गया। और दोस्तों जो स्पीड में आप Xender, Shareit वगैरह में डेटा ट्रांसफर करते हैं उसी स्पीड में दोस्तों जाएगा, उससे फास्ट हो सकता है लेकिन दोस्तों उससे स्लो नहीं होगा। दोस्तों android पहले से ही ये शेयरिंग का सिस्टम दिया हुआ है अपने स्मार्टफोन के अंदर, लेकिन दोस्तों क्या है कि कुछ एक्स्ट्रा ऐप नहीं दिया जिसके मदद से हम शेयर कर सकते हैं, इसीलिए हमको पता नहीं था, लेकिन दोस्तों ऐसे करके आप शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपके लिए इंफॉर्मेशन हेल्पफुल रहा तो दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो अगर अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक भी कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कीजिए, ऑल कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले आप देख पाए। तो दोस्तों मिलते हैं techfin के और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, बाय बाय।